आज हम बनाएंगे tajmahal ice cream और ये आइसक्रीम एक unique combination rose and saffron का आइसक्रीम है जो havmor ने एक नया फ्लेवर ऐड किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है और इसमें मैंने 500 सौ ml milk full fat वाला मिल्क यहाँ पे लिया है। आपको उबला हुआ मिल्क नहीं लेना है, यहाँ पे कच्चा मिल्क ही यूज़ करना है। तो एक उबाल हम आने देंगे मिल्क में, तब तक हम इसमें से मैंने चार पाँच चम्मच दूध एक साइड रख दिया था और उसके अंदर मैं दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर ऐड करूँगी और उसको अच्छी तरह से मिक्स करूँगी जिसमें कोई भी लम्स ना रहे। अच्छी तरह से ये स्लरी हमारी तैयार हो चुकी है और दूसरी तरफ जो दूध था उसमें भी एक उबाल आ चुका है। तो अब हम ये कॉर्नफ्लोर स्लरी इसमें ऐड करेंगे और इसे हम चलाते जाएंगे। यहाँ पे हमें गैस की आंच एकदम धीमी रखनी है और इसे चलाते रहना है। इसे क्या होगा कि वो नीचे चिपकेगा नहीं और जब तक ये थोड़ा गाढ़ा हो जाए तब तक हम इसे पकाएंगे। तो करीबन चार पाँच मिनट में ये पक जाता है और एकदम थोड़ा सा थिक भी हो जाता है। थोड़ी मिनट के बाद ये दूध गाढ़ा हो चुका है। आप देख सकते हो स्पैचुला के ऊपर मैंने उंगली की मदद से चेक किया है, तो बस इस तरह का गाढ़ा दूध हमें चाहिए। यहाँ पे हम गैस बंद कर देंगे और इसे हम ठंडा करेंगे। बहुत अच्छी तरह से हमें इसे ठंडा करना है, बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर आ जाए तब तक हम इसे ठंडा करेंगे, इसे फ्रिज में नहीं रखना है। ये आइसक्रीम का जो फर्स्ट बेस है वो तैयार हो चुका है। अब हम चलते हैं दूसरे बेस की तरफ। यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा मिक्सिंग बाउल लिया है और उसके अंदर मैंने एक कप यानी 250 ml एकदम ठंडी वाली whipping cream ली है। आपको यहाँ पे whipping cream एकदम ठंडी लेनी है और आप बाउल को भी एकदम ठंडा फ्रीज में छोड़ दीजिए तो वो ठंडा हो जाएगा, क्योंकि गर्मियों की सीज़न में क्रीम अच्छी तरह से बीट नहीं होती है, तो हमें इस बात का भी ध्यान रखना है। तो यहाँ पे एकदम ठंडी whipping cream को हम बीट करेंगे जब तक इसमें अच्छी तरह से स्टिफ पिक ना आ जाए तब तक हम इसे बीट करेंगे। क्रीम एकदम लाइट एंड फ्लफ़ी हो चुकी है, उसमें स्टिप पिक भी आ चुके हैं। उसके अंदर हम कॉर्नफ्लोर वाला जो मिल्क था वो ठंडा हो गया है एकदम, तो वो ऐड करेंगे। उसके बाद 200 सौ ml condense milk डालेंगे। यहाँ पे जो whipping cream थी वो मीठी थी, इसलिए मैंने 200 ml डाला है। आपकी क्रीम मीठी ना हो, आप अनस्वीटेंड whipping cream use कर रहे हो तो आपको यहाँ पे 350 एम एल कंडेंस मिल्क डालना है। आपको कंडेंस मिल्क का भी यूज़ नहीं करना है तो जब हम कॉर्नफ्लोर वाला जो मिल्क बना रहे थे उसी टाइम पे आप क्या करिएगा, एक कप चीनी डाल दीजिएगा तो आपको कंडेंस मिल्क नहीं डालना पड़ेगा इसमें। उसके बाद यहाँ पे मैंने सात आठ केसर के धागे को दूध में भिगो दिया था, वो इसमें मैंने डाला है। अब अब हम इसे मिक्स करेंगे जब तक ये पूरा सा अच्छी तरह से मिक्स ना हो जाए। तो ये मिक्स हो चुका है। अब हम यहाँ पे मैंने एक फॉइल पेपर लिया है, उससे ये कवर कर दूंगी। आपके पास फॉइल पेपर ना हो तो आप एयर टाइट डब्बे में भी इसे डाल के फ्रीज़र में हम रखेंगे दो घंटे के लिए। आप जब भी इसे फ्रीज़र में रखोगे तो आप अपना जो फ्रीज़ है थोड़ा हाई पे रख कर देना, तो क्या होगा कि ये अच्छी तरह से जम जाएगा। ये प्रोसेस करना ज़रूरी है, वरना आपकी आइसक्रीम में आइस क्रिस्टल बन सकते हैं। इसकी वजह से ही हम ये प्रोसेस कर रहे हैं। तो दो घंटे के लिए आप इसे फ्रीज़र में छोड़ देंगे। तब तक हम यहाँ पे जो नट्स है उसे हम ड्राई रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से बादाम, काजू और पिस्ता के टुकड़े कर दिए हैं और इसे लो फ्लेम पे हम पकाएंगे जब तक इसमें थोड़ा सा ये एरोमेटिक ना हो जाए तब तक हम इसे भूनेंगे, यानी एक मिनट के लिए भून लेंगे। तो दो घंटे के बाद जो हमने क्रीम रखी थी वो भी एकदम सेट हो चुकी है, तो इसे बाहर निकाल देंगे और इसे फिर से हम दो मिनट के लिए बीट करेंगे, क्योंकि इसमें एयर जाना बहुत ज़रूरी है। एयर जाएगी तो ही हमारी आइसक्रीम एकदम क्रीमी बनेगी। तो हम इसे बीट करेंगे दो मिनट के लिए। क्रीम बीट होने के बाद इसमें जो काजू बादाम और पिस्ता हमने रोस्ट किए थे वो डालेंगे। ये भी एकदम ठंडे हो चुके हैं। यहाँ पे आप थोड़े नट्स कम भी कर सकते हो। थोड़े से यहाँ पे अंजीर के टुकड़े डाले हैं और जो रोज़ एसेंस आता है वो एक चौथाई टीस्पून मैंने डाला है, क्योंकि ये saffron एंड रोज़ का कॉम्बिनेशन है इस आइसक्रीम में। थोड़े से रोज़ पेटल भी डाले हैं और दो बड़े चम्मच गुलकंद जो हम पान में खाते हैं वो वाला दो बड़े चम्मच गुलकंद डाला है। अच्छी तरह से अब हम इसे मिक्स करेंगे तो बस हमारा जो आइसक्रीम का बेस है वो तैयार हो चुका है। और इसे हम एक आप एयर टाइट डब्बे में भी डाल दीजिए या कोई भी केक टिन में डाल दीजिए। एकदम क्रीमी रिच आइसक्रीम में बनता है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना, आप मार्केट का आइसक्रीम भी भूल जाओगे। सीरियसली ये बहुत अच्छा बना था, टेस्ट वाइज बहुत अच्छा था, लुक वाइज भी ये बहुत ही अच्छा बना था। तो यहाँ पे मैंने केक टिन में जो क्रीम का बेस है वो डाल दिया है, उसके ऊपर थोड़े से नट्स एंड रोज़ पेटल भी उसके ऊपर डाले हैं। यहाँ पे क्लिंग रैप की मदद से मैं कवर कर लूँगी और इसे हम फ्रीज़र में छोड़ देंगे आठ से नौ घंटे के लिए, या पूरी रात आप इसे फ्रीज़र में रखिएगा।
अच्छी तरह से ये सेट हो जानी चाहिए हमारी आइसक्रीम। तो मैंने पूरी रात इसे रखा था और दूसरे दिन देख सकते हो एकदम परफेक्टली ये सेट हो चुकी है, जम चुकी है आइसक्रीम। थोड़ा सा आइसक्रीम का बेस बच चुका था तो उसे मैंने ग्लास में डाला था और इसे भी मैंने फ्रीज़र में पूरी रात रखा था, तो अच्छी तरह से ये भी सेट हो चुका है। आप इस तरह से भी आ, खाना चाहते हो आइसक्रीम को, जो रोल कट कुल्फ़ी आती है उस शेप में खाना चाहते हो तो भी आप खा सकते हो। ये आइसक्रीम बहुत अच्छा बना था, तो घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो बस एंजॉय करिए इस आइसक्रीम को। और ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करना, आपके फ्रेंड और फैमिली ग्रुप में इसे ज़रूर शेयर करना और कमेंट भी करना अच्छा लगे तो। Thank you for watching.